Hey guys, welcome to Gills Mentor online e-learning platform रोजगार समाचार के एक और बहतरिन एपिसोड में मैं आप सब का वापस से officially YouTube चैनल पर वेलकम करूँगा IDW Bank के अंदर कुछ recruitment's out हुई है और आपको दिखाऊंगा पुरी detail कौन-कौन यहां पर form भर सकता है क्या-क्या conditions रहेंगी आपका selection कैसे होगा और आपको पास qualification क्या-क्या होनी चाहिए सबसे पहले तुम आपको दिखा देना चाहता हूँ यहां पर number of post लगबग 300 हैं और यह vacancies बड़ भी सकती है qualification की बात करते हैं तो आपके पास graduation होनी चाहिए और 50% marks और 45% S.E.S.T. और P.W.D. candidates के पास होने चाहिए 50% general category और O.B.C. के पास marks होने चाहिए age की बात करते हैं minimum 20 साल होनी चाहिए maximum 25 साल आपकी उमर होनी चाहिए जहां तक बात करते हैं tentative आपका जो exam होगा क्योंकि यह selection होगा through exam होगा और exam आपका May month में हो सकता है 9 vacancies है इसके बाद में आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि यहां पर आपको form कैसे भरना होगा थोड़ा साम देख लेते हैं नीचे इसकी जानकर यह cut off date of eligibility criteria age यानि उमर की जो cut off है guys वो आपकी होनी चाहिए 1 March 2019 से 1 March 2019 से आपकी age को यहां पर consider किया जाएगा online registration की बात है link for the application will be made live shortly यानि बहुत ही जल्दी इसके लिए आपको link दे दिया जाएगा जिसके जरीए आप online apply कर सकोगे payment of application की बात है तो इसके साथ में आप कर सकते हैं जहां तक बात आती है date of pre-examination CST की बात है तो 6 माई को आपको एक मौका मिलेगा 6 माई और 11 माई के बीच में date of online exam की बात है तो यहां पर 16 माई की बात रखे गए 16 माई को आपका all the centers में exam होगा total 300 vacancies के लिए और यहां की बात करते हैं तो career जो prospectus and service conditions रहेगी आपको कहा गया है यह contract रहेगा आपका एक साल का और इसके बाद में review किया जाएगा आपके extension work को यह मलब year to year उसी परकार से आगे आपको उस job से निकाला नहीं जाएगा बलकि इस job में आपको continue रखा जाएगा आगे आपके contract को continue करके राइट जहां तक बात करते हैं consolidate जो आपको इंटिमेटर ड्रो एनी लांसे सच एड़ी ए एचरे आपको यहां पर कुछ भी mention नहीं किया गया है फर्दर इसकी जानकर इसकी website पर मिल सकती है ठीक है क्योंकि जहां तक बात आती कि यहां पर online application अप अपलाई करेंगे form अपलाई करेंगे तो उसकी fees का link भी आपको website पर मिल जाएगा 20 से 25 साल तक कि आपकी उमर होनी चाहिए 5 साल का age में छूट मिलेगा CST को और 3 साल मिलेगा यहां पर backward non-crimalier को 10 साल PWD candidate को age में छूट मिलेगी इसके बाद में और जानकरी थोड़ी से देख लेते हैं अपने जहां तक बात आती है कि education qualification की आपके पास degree होनी जरूरी है चाहिए आप किसी भी subject से आपने की है 50% general category को 45% marks है वो CST और PWD candidates के पास होने जरूरी है इसके बाद में आगे थोड़ी जानकरी और देने की कोशिश करेंगे कि आपको इस form के साथ क्या-क्या conditions होगी चाह तक बात करते हैं कि non-refundable जो फीस होगी form के साथ में फीस होगी 150 रुपे CST, OBC, PWD और general category को 700 रुपे फीस पे करना होगा और ये आपने थुरू bank transaction के थुरू करेंगे आप लोग online जब form भरेंगे उसी के साथ में आपको पे करना होगा अपलाई करने के लिए आपको क्या करना होगा इसकी website पर जाना होगा website पर आपको proper जैसे IBPS की form भरे जाते हैं वैसे ही आप भरेंगे और ये आप दुबारा से देख सकते हैं ताकि किसी भी students को किसी भी प्रकार की गल्थ पहमी का शिकार ना होना पड़े ठीक है इसके बाद में application जो procedure है वो आपको यहाँ पर मिलेगा www.idb.com पर आपने जाना है और apply online आपने उस website पर देखना है my career, my career पर आपको proper जानकरी दे दी जाएगी और आपने click करना होगा click here for the new registration जैसे उसको open करेंगे वहाँ पर आप देख सकते हैं और अपने proper जानकरी आफिल करने के बाद में payment mode पर जाएगा payment आपको submit करने के बाद में आपका form successfully submit होने के बाद में आपकी proper जानकरी आपके पास आ जाएगी और guys ये आप सब तक बहुत अच्छा मौका है मैं उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा अब देखते हैं selection process क्या होगा आपका जो exam होगा इसमें reasoning 50 marks 50 question है working English language 50 question 50 marks रहेगा quantitative aptitude 50 question 50 marks 150 question 150 marks के रहेगे 90 minute का आपके पास time रहेगा और इसी के base पर आपका selection होगा paper की language Hindi और English रहेगी आपके पास usable मौका होगा आप जैसा भी चूज कर सकते हैं negative marking एक बटा चार रहेगी and 0.25 negative marking रहेगी और इसके बाद में आपको mains paper की कोई भी यहाँ पर detail नहीं दी इसका मतलब है कि pre paper की base पर ही आपका selection होगा I hope आपको पूरण जानकरी समझ में आगी होगी तो आगे like और share करना बिल्कुल भी नहीं बूले thank you so much आप सबने time दिया अपने दोस्तों तक जरूर share करिएगा ठीक है thank you so much